जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं solution चैप्टर का अगला टॉपिक, जिसमें हम लोग जानेंगे vapour pressure and partial vapour pressure के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। Consider a closed container filled with a volatile liquid. यहाँ पे आपको एक इमेज दिखाई दे रही है। इस इमेज में मान लीजिए कि यहाँ पे हमने एक वोलेटाइल लिक्विड लिया हुआ है। वोलेटाइल लिक्विड का मतलब होता है वाष्पशील, जो इजीली वेपर में कन्वर्ट हो जाए, भाप में बदल जाए। और यहाँ पे इस बर्तन को हमने ढक्कन लगा के बंद कर दिया है और उसको छोड़ दिया। तो कुछ टाइम के बाद आप यहाँ पे जो आपको बर्तन में एम्प्टी एरिया, खाली जगह दिखाई दे रही है, वहां पे आपको इस लिक्विड की वेपर दिखाई पड़ेगी। After some time, vapors of the liquid started to form over the surface in empty area due to the process of evaporation. Soon equilibrium is attained between vapor and liquid particles. तो जब इस बर्तन में बच्चों हम वोलेटाइल लिक्विड भर के छोड़ देते हैं तो कुछ टाइम के बाद आपको यहाँ पे वेपर दिखाई पड़ी थी। ये वेपर जो होती है वाष्पीकरण या इवापोरेशन प्रोसेस के कारण होता है। इवापोरेशन लिक्विड्स की वो प्रॉपर्टी होती है जिसके कारण कोई भी लिक्विड भाप में या वाष्प में बदलता रहता है बिना गर्म किए। क्या ये आपको क्लियर है? कुछ देर के बाद बच्चों यहाँ पे इक्विलिब्रियम बन जाता है, क्योंकि जो आपका कंटेनर है वो क्लोज है और क्लोज कंटेनर में वेपर जो है वो यहाँ पे कुछ टाइम के बाद सैचुरेट हो जाएंगी और यहाँ पे आपको एक इक्विलिब्रियम बनता हुआ दिखाई देगा इन वेपर पार्टिकल्स और लिक्विड पार्टिकल्स के बीच। At equilibrium, the pressure exerted by vapors over the liquid surface is known as vapour pressure of the liquid. बच्चों आप जानते हैं कि क्लोज कंटेनर के अंदर इक्विलिब्रियम आ जाता है, तो यहाँ पे इस लिक्विड और इसकी वेपर के बीच में इक्विलिब्रियम या साम्य अवस्था स्थापित हो जाएगी। इक्विलिब्रियम या साम्य अवस्था पे ये जो वेपर वाष्प है, भाप है, जब ये लिक्विड की सरफेस पे दबाव या प्रेशर एग्जर्ट करती है, लगाती है दबाव, तो ये दबाव या दाब जो होता है ये प्रेशर कहलाता है, vapour pressure of the liquid. ये उस द्रव का वाष्प दाब कहलाता है। बच्चों क्लियर हुआ आपको? तो एक बार फिर से जल्दी से ब्रीफिंग कर देता हूं कि इक्विलिब्रियम पर किसी भी लिक्विड की वेपर सरफेस के ऊपर जो प्रेशर लगाती है वो प्रेशर ही कहलाता है vapour pressure. Assume two volatile liquid components are added in a vessel. Here vapour pressure caused by each component is known as partial vapour pressure of the component. जो मान लीजिए एक बंद बर्तन के अंदर आपने ए बी दो वोलेटाइल वाष्पशील द्रव ले लिए हैं।
यहाँ पर जो आपको ब्लू वाला दिखाई दे रहा है बच्चों वो ए पार्टिकल है, ए लिक्विड के पार्टिकल है, कण है, और जो आपको ग्रीन वाला दिखाई दे रहा है वो बी लिक्विड के पार्टिकल या कण है। क्या आप इसको छोड़ देंगे तो आप जानते हैं यहाँ पे एक प्रोसेस होता है इवापोरेशन, और इवापोरेशन में क्या होता है ये भी आप जानते हैं कि लिक्विड जो होता है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे लिक्विड से इसके ए और बी के जो पार्टिकल है वो वेपर में बदल चुके हैं। आप देख सकते हैं vapour particles of A component और A liquid, vapour particles of B component और बी लिक्विड। यहां पर बच्चों ये जो वेपर्स के पार्टिकल हैं ए और बी पार्टिकल जो हैं ये यहां पे इक्विलिब्रियम आने के बाद इस लिक्विड की सरफेस के ऊपर प्रेशर लगाना शुरू कर देंगे। तो यहां पे ए और बी का जो अपना प्रेशर होगा, खुद का जो प्रेशर होगा, इंडिविजुअल जो प्रेशर होगा, वो ही कहलाता है partial vapour pressure of the component. Sir थोड़ा समझिए, यहां पे ए वेपर पार्टिकल ने जो प्रेशर लगाया है, इसका जो ए पार्टिकल का जो इंडिविजुअल प्रेशर होगा वो कहलाएगा पार्शियल प्रेशर पी ए, यानी आंशिक वाष्प दाब ए का। और अगर हम लोग बात करें कि सर बी पार्टिकल जो वेपर में है, जब वो लिक्विड की सरफेस पे प्रेशर लगाएंगे, नीचे की ओर दबाएंगे इसको, तो ये कहलाएगा बी का आंशिक दाब या B partial pressure of B component. इसको हम लोग पी सबस्क्रिप्ट बी से दिखाते हैं। और ए कंपोनेंट का पार्शियल या आंशिक वाष्प दाब जो है वो पी सबस्क्रिप्ट ए कहलाता है। बच्चों ए नीचे की तरफ छोटा सा लिखा जाता है, तब इसको बोलते हैं subscript. Vapour pressure of a component in pure state is represented as P naught. बच्चों ध्यान रखिएगा, किसी भी कंपोनेंट या किसी भी लिक्विड का जो vapour pressure होता है प्योर स्टेट में, उसको हम लोग पी नोट से दिखाते हैं। क्लियर हुआ? पी के ऊपर सुपरस्क्रिप्ट में हम लोग एक छोटा सा ओ लगा देते हैं, इसको पी नोट भी बोलते हैं। क्लियर हुआ आपको? तो किसी भी लिक्विड का शुद्ध अवस्था में जो भी वाष्प दाब होगा वो पी नोट कहलाता है। अब उदाहरण के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ए कंपोनेंट का अगर प्योर स्टेट में vapour pressure की बात करें तो वो पी नोट ए हो जाएगा। उसी तरीके से बी कंपोनेंट का प्योर स्टेट में जो vapour pressure होगा वो पी नोट बी होगा। क्या ये क्लियर है आपको बच्चों? तो इस तरीके से हमने आज जाना कि किसी भी लिक्विड के vapour pressure या वाष्प दाब से क्या मतलब होता है, किसी भी लिक्विड के आंशिक वाष्प दाब या partial vapour pressure क्या होता है, या फिर शुद्ध अवस्था में या प्योर स्टेट में किसी भी लिक्विड का vapour pressure कैसे दिखाया जाता है। क्या आपको क्लियर है vapour pressure और partial vapour pressure?